जय हिंद दोस्तों, मैं lalit देशवाल एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं the 10 minute show में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं खेल संबंधित ट्रॉफी और कप से रिलेटेड जितने भी आपके क्वेश्चन होते हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन हॉल में आपको देखने को मिलेंगे, सारे के सारे क्वेश्चन एक ही वीडियो में 10 मिनट के अंदर खत्म करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन, नीरज चोपड़ा जिसको आप सभी जानते हो कौन से खेल से संबंधित है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा जैवलिन या फिर भाला फेंक। क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने है साइना नेहवाल। अगर हम साइना नेहवाल की बात करते हैं तो साइना नेहवाल कौन से खेल से संबंधित है सर जी? बैडमिंटन से। मैरी कॉम, मैरी कॉम को कौन नहीं जानता, मैरी कॉम मेरे पास मुक्केबाज है, तो राइट आंसर मेरे पास क्या आ जाएगा यहां पर? बॉक्सिंग इसका राइट आंसर। मैरी कॉम किस खेल से संबंधित है? मैरी कॉम हमारी बॉक्सिंग से संबंधित है। पीवी सिंधु की अगर हम बात करते हैं तो पीवी सिंधु किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन से। अब हमारे पास कुछ क्वेश्चन ऐसे भी कर लेते हैं जिसके अंदर स्टेडियम वाले क्वेश्चन आते हैं। पहले तो साक्षी मलिक की अगर हम बात करें, साक्षी मलिक किस खेल से संबंधित है? तो राइट आंसर मेरे पास हो जाएगा रेसलिंग या फिर मेरे पास कुश्ती हम कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास ईडन गार्डन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे पास, कई बार ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिला होगा कि Eden Garden stadium, Eden Garden stadium की अगर मैं बात करूं मेरे पास कहां स्थित है? ए बेंगलुरु कर्नाटका में, बी कोलकाता वेस्ट बंगाल, कटक के ओडिशा में या हैदराबाद। तो गुरुजी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कोलकाता के वेस्ट बंगाल में मेरे पास क्या है? Eden garden. नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है Durand cup related to which sport, जो डुरैंड कप है किस खेल से संबंधित है? तो राइट आंसर मेरे पास ए फुटबॉल, इसका राइट आंसर आ गया। डुरैंड कप मेरा फुटबॉल खेल से संबंधित है। उबेर कप की अगर हम बात करते हैं फुटबॉल, बैडमिंटन, टेबल टेनिस या फिर मेरे पास एलिफेंट, ये आपका क्या है? उबेर कप है। राइट आंसर क्या आ गया? ऑप्शन नंबर बी बैडमिंटन से ये आपका संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए राजीव गांधी, राजीव गांधी ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। राजीव गांधी, राजीव गांधी स्टेडियम कहां स्थित है? धर्मशाला में, ऑप्शन नंबर बी अहमदाबाद के गुजरात में, न्यू दिल्ली में या फिर हैदराबाद। तो राइट आंसर आ गया हैदराबाद के तेलंगाना में, ऑप्शन नंबर डी प्यारे बच्चों इसका क्या आ गया राइट आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे के सारे बच्चे याद कर लेना। इसी तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। इस क्लास की पीडीएफ आपको नीचे कमेंट बॉक्स में मिलने वाली है और कमेंट करके जरूर बताया करो कि आप लोगों ने कितने सही आंसर करे, खुद भी ट्राई करा करो। कह रहा है इंदिरा गांधी स्टेडियम मेरे पास कहां स्थित है? तो ऑप्शन नंबर डी विजयवाड़ा के आंध्र प्रदेश में मेरे पास क्या है? आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में ये मेरे पास है इंदिरा गांधी स्टेडियम। ठीक है, कह रहा है लाल बहादुर शास्त्री, एक और important question, Lal Bahadur Shastri stadium मेरे पास ग्वालियर में है, चेन्नई में है, हैदराबाद में है या फिर जयपुर। ए बी सी डी में से ये आपका क्या है? लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम है। Option number C Telangana, Telangana मेरे भैया हैदराबाद के तेलंगाना में है, तो right answer option number C हो गया। रोवर कप की अगर मैं बात करूं, ये आपके सामने रोवर कप है। कह रहा है रोवर कप, रोवर्स कप मेरे पास किस खेल से संबंधित है? रोवर्स कप की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी फुटबॉल इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है होलकर, होलकर स्टेडियम कहां पर लोकेटेड है या फिर कहां पर स्थित है? तो ये मेरे पास होलकर है, आपको दिख भी रहा होगा। तो मेरे पास होलकर स्टेडियम राइट आंसर हो जाता है इंदौर, मध्य प्रदेश के इंदौर में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होलकर स्टेडियम। कह रहा है अरुण जेटली स्टेडियम, ये आप लोगों को सभी को पता होगा, ये न्यूज में बहुत रहता है। अरुण जेटली स्टेडियम की अगर मैं बात करूं, ये चल रहा है अरुण जेटली स्टेडियम। यहां अगर मैं बात करूं ये क्या चल रहा है, देखकर भी आपको पता लग रहा हो सर जी ये तो क्रिकेट चल रहा है। अरुण जेटली स्टेडियम कहां पर है? न्यू दिल्ली में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो गया। कह रहा है एम चिन्ना स्वामी स्टेडियम लोकेटेड है। एम मेरे पास एम चिन्ना स्वामी स्टेडियम मेरे पास बेंगलुरु कर्नाटका में लोकेटेड है, या फिर बेंगलुरु ऑप्शन आ जाए या फिर कर्नाटका, दोनों में से कुछ भी आ सकता है। अगला कह रहा है अनूप श्रीधर, मेरे पास player related to which sport, मेरे पास यहां पर आपको दिख रहा होगा अनूप श्रीधर, राइट आंसर है बॉक्सिंग, टेबल टेनिस, बैडमिंटन। तो ऑप्शन नंबर सी गुरुजी टेबल टेनिस नहीं है, बैडमिंटन इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने स्क्रीन पर रोजर फेडरर, ये सभी को पता है इन्होंने क्या ले लिया अभी, संन्यास ले लिया है और ये बहुत ही जाने माने अपने आप में टेनिस के प्लेयर हैं, ये आपको दिख रहे होंगे रोजर फेडरर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है बाराबत्ती स्टेडियम, बाराबत्ती एक नहीं टोटल बाराबत्ती स्टेडियम कहां पर लोकेटेड है? ये रहा आपका बाराबत्ती स्टेडियम और राइट आंसर है इसका कटक के ओडिशा में लोकेटेड है। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कॉमनवेल्थ गेम कब स्टार्ट हुए थे, शुरुआत कब हुई थी? तो राइट आंसर 1930 में कॉमनवेल्थ गेम की शुरुआत हुई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है मेरे पास IS Bindra stadium, IS Bindra stadium ये आपके सामने स्क्रीन पर है, कहां पर है? पंजाब के मोहाली। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। IS Bindra stadium Mohali Punjab में है। कह रहा है सुमित सांगवान, सांगवान से ही आपको क्या पता लग रहा है भैया जाट है तो क्या करता हुआ भाई सुमित सांगवान यहां पर बॉक्सिंग करता होगा। सुमित सांगवान क्या करता है? बॉक्सिंग। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। कह रहा है सुब्रोतो कप, सुब्रोतो कप मेरे पास किस खेल से संबंधित है? ये आपको दिख रहा होगा सुब्रोतो कप मेरे पास यहां पर फुटबॉल से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, सारे के सारे ईमानदारी से इसे पढ़ लेना और इस क्लास की पीडीएफ से रिवीजन जरूर करते रहना। अगला क्वेश्चन कह रहा है अभिनव बिंद्रा, अभिनव बिंद्रा को आप सभी जानते होंगे, ये आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा होगा। एक टाइम पे इसका काफी नाम गोल्ड जीता था इसने। यहां पर मेरे पास ये शूटिंग से संबंधित है। कह रहा है विजेंद्र कुमार, इसका भी नाम एकदम से आया था, मुक्केबाजी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है लिएंडर पेस, ये भी भैया एक जाना माना खिलाड़ी है अपने आप में टेनिस से। अगला क्वेश्चन कह रहा है मनिका मनिका बत्रा, मनिका बत्रा किससे है? सर जी टेबल टेनिस की बहुत जानी मानी खिलाड़ी है मनिका बत्रा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है कर्णम मल्लेश्वरी, मल्लेश्वरी से ही क्या समझ आ रहा है? मल्लेश्वरी, मल्लेश्वरी वेट लिफ्टिंग, मल्ल है मल, Malleswari weight lifting, option number A इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है श्रीकांत किडम्बी, श्रीकांत किडम्बी, किडम्बी की बात हुई है तो राइट आंसर मेरे पास क्या आ जाएगा? बैडमिंटन, फुटबॉल, हॉकी या फिर golf. Sir option number A Srikanth मेरे पास बैडमिंटन का खिलाड़ी है, यहां पर इसके टी शर्ट पे भी बैडमिंटन छप रहा होगा। कह रहा है डियोधर ट्रॉफी।
डियोदर ट्रॉफी की अगर बात हो रही है कि डियोदर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है, फुटबॉल, क्रिकेट, बैडमिंटन या हॉकी, तो ऑप्शन नंबर बी क्रिकेट इसका राइट आंसर होता है। और कह रहा है आगे चलते हैं, कह रहा है ये बताओ विदर्भ क्रिकेट, कह रहा है मेरे पास यहां पर Vidarbha, Vidarbha cricket association stadium कहां पर है प्यारे बच्चों, तो ये है मेरा नागपुर में, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर। आगे चलते हैं, मन्नू बाकर, मन्नू बाकर मेरे पास प्लेयर है किस खेल से या फिर कौन से खेल से संबंधित है, हॉकी, बॉक्सिंग, रेसलिंग या फिर शूटिंग, तो right answer option number D इसका राइट आंसर आ जाता है। मन्नू बाकर मेरे पास ऑप्शन नंबर डी शूटिंग इसका राइट आंसर हो गया। ये सभी क्वेश्चन याद करते रहना। पीटी उषा को तो कौन नहीं जानता, पीटी उषा अपने आप मेरे पास भी जाने माने खिलाड़ी हैं, एथलेटिक्स हैं। आगे कह रहा है Merdeka cup related to which sport, अगर मैं यहां पर देख रहा हूं ये मेरे को क्या लग रहा है सर, ये फुटबॉल से रिलेटेड लग रहा है। बिल्कुल बच्चों ये फुटबॉल ही है, right answer option number A इसका राइट आंसर हो गया। कह रहा है जेएससीए क्रिकेट स्टेडियम कहां लोकेट है, ये आपका झांसी, झारखंड के रांची में है, झारखंड के रांची में है JSCA cricket stadium. Important question है सारे के सारे, और ये सभी क्वेश्चन आप लोग क्या है एग्जाम में देखने को मिलेंगे। हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम कहां पर स्थित है, या फिर अगर मैं बात करता हूं कहां पर भी स्थित है या फिर लोकेटेड है, तो अगर मैं हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम की बात करता हूं तो हिमाचल प्रदेश की अगर बात हो रही है तो भैया धर्मशाला के हिमाचल प्रदेश में, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर। रणजी ट्रॉफी आप लोगों ने यार बहुत सुना होगा, रणजी ट्रॉफी खेल के आया है, रणजी ट्रॉफी खेल के आया है, तो क्रिकेट इसका राइट आंसर आ गया ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सुनील चेत्री। अगर सुनील छेत्री की बात करूं, ये एक ऐसा जाना माना खिलाड़ी है जो इंडिया की पूरी की पूरी टीम को क्या कर रहा होता है, लीड कर रहा होता है फुटबॉल के अंदर। इसी की वजह से इंडिया में फुटबॉल को जाना भी जाता है, बहुत बढ़िया खेलता है फुटबॉल। अगला कह रहा है महेश भूपति। महेश भूपति यार किसके साथ खड़ा है, सानिया मिर्जा के साथ। सानिया मिर्जा के साथ है तो कौन हो सकता है सर जी, ये तो फिर टेनिस का प्लेयर है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर। महेश भूपति क्या है, टेनिस का, लिएंडर पेस भी टेनिस का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है वेयर, वेयर is, या फिर अगर मैं सवाई मानसिंह स्टेडियम की बात करता हूं, सवाई मानसिंह स्टेडियम कहां पर है प्यारे बच्चों, जयपुर के, राजस्थान के जयपुर में। कौन सा, सवाई मानसिंह। मानसिंह मेरे पास कहां पर है, जयपुर राजस्थान में। कह रहा है आगा खान, आगा खान कप किस खेल से संबंधित है सर, आगा खान कप की अगर हम बात कर रहे हैं, क्रिकेट, हॉकी, एथलेटिक्स या फिर फुटबॉल, तो राइट आंसर क्या आ गया, हॉकी इसका राइट आंसर। आगा खान, आगा खान किससे है, हॉकी से। अगला क्वेश्चन कह रहा है रोहन बोपन्ना। अगर मैं रोहन बोपन्ना की बात करता हूं तो यह भी अपने आप में किससे रिलेट करता है बच्चों, ये भी टेनिस से है। रोहन भी मेरे पास टेनिस से बिलोंग करता है। अब कह रहा है मेरे पास भैया कौन से खेल से संबंधित है, टेनिस से। कह रहा है विश्वनाथ आनंद, ये तो यार कौन नहीं जानता इसे, तो यार दुनिया में मैं कह रहा हूं बच्चा बच्चा जानता होगा। ये किससे है बच्चों, ये शतरंज से है, चेस से संबंधित है। अगला क्वेश्चन कह रहा है दिलीप ट्रॉफी। अगर मैं दिलीप ट्रॉफी की बात करूं, आप लोगों ने कई बार सुना होगा दिलीप ट्रॉफी के बारे में, रणजी ट्रॉफी हो गया, दिलीप ट्रॉफी हो गया, सारे के सारे क्रिकेट से संबंधित है। कह रहा है नोवाक जोकोविच, ये अपने आप में भी अभी भाई साहब नंबर वन पे चल रहा है, ठीक है। मेरे पास क्या नाम है, नोवाक जोकोविच, ये किसका है भैया? टेनिस का। मैं कह रहा हूं भैया इसकी गेम देखने में ना अलग लेवल का मजा आता है, टेनिस खेलता है बंदा। कह रहा है ये बताओ वानखेड़े स्टेडियम कहां स्थित है? वानखेड़े स्टेडियम जयपुर में है, मुंबई में है, नागपुर में है या ग्वालियर? सर जी ये तो मुंबई के महाराष्ट्र के, हाँ मुंबई के महाराष्ट्र में है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। कह रहा है थॉमस कप, थॉमस कप यहां पर देखो किससे दिख रहा है सर? थॉमस कप की अगर मैं बात करूं बैडमिंटन से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो गया। कह रहा है चड्डा कप, अगर मैं चड्डा की बात करूं, चड्डा कप ये रहा आपके सामने, चड्डा कप फिर से मेरा बैडमिंटन से। और एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए कमेंट करके जरूर बताना कि सानिया मिर्जा मेरे पास, सानिया मिर्जा किस खेल से संबंधित है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को पता होना चाहिए। सानिया मिर्जा, लिएंडर पेस की अगर मैं बात करूं, भूपति की बात करूं, तो ये सारे के सारे कौन से खेल से संबंधित है। उम्मीद करता हूं इस चेहरे को सारे के सारे जानते होंगे। इसकी शादी किससे हुई थी ये भी आपको पता है, बहुत ज्यादा चर्चा में रही थी ये। तो मुझे कमेंट करके बताना ए बी सी डी में से क्या आंसर होगा इसका। जय हिंद, जय भारत, लव you सभी को। अच्छा लगता है तो एक बार कमेंट करके जरूर बताना कि हाँ सर जी मजा आ गया। Bye bye, take care, love you all. PDF कहां मिलेगी? पीडीएफ का लिंक नीचे मैं कमेंट में प्रोवाइड करा दूंगा, टेलीग्राम पर जाकर वहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Bye bye, take care, love you all.